अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना किचन। मेरा नाम है राहत। आज हम बनाएंगे kaddu ki barfi। Kaddu ki barfi बनाने के ingredients आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। 250 ग्राम्स कद्दू, जिसे मैंने कद्दूकस करके शक्कर वाले पानी में रख दिया है। अगर आप कद्दू डेजर्ट के लिए यूज़ कर रहे हैं तो शक्कर वाले पानी में रखें, अगर नमकीन के लिए यूज़ कर रहे हैं तो नमक वाले पानी में रखें, इससे कद्दू लाल नहीं होता। एक कढ़ाई लेंगे, इसमें 1 tbsp ghee डालेंगे। घी को मेल्ट होने देंगे। जब घी मेल्ट हो जाए इसमें कद्दूकस किया हुआ कद्दू डालेंगे। कद्दू को अच्छा नरम होने तक पका लेंगे। मैंने जो कद्दू लिया है वो बहुत ही सॉफ्ट है। घी में भुनने से ही कद्दू अपने ही पानी से गल जाएगा। अगर आप जो कद्दू ले रहे हैं वो अगर हार्ड है तो थोड़ा पानी ऐड करके गला ले। मैंने यहाँ ग्रीन फूड कलर ऐड कर लिया है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं या फिर अगर आप कलर ज़्यादा पसंद करते हैं तो कलर और ऐड कर सकते हैं। अच्छे से कद्दू को पकने देंगे। शक्कर डालेंगे। शक्कर आप अपनी स्वीटनेस के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। मैंने 100 ग्राम शक्कर ली है। बहुत ही इजी ingredients के साथ मैंने ये बर्फ़ी बनाई है, बिना दूध और बिना मावे के। आप ये ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और हमें SUBSCRIBE करना ना भूलें। शक्कर को अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो शक्कर को पीसकर शक्कर के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए शक्कर डिज़ोल्व होने पर कितनी शाइनिंग आई है। अब इसमें 1 टीस्पून इलायची पाउडर डालेंगे। अच्छे से इलायची पाउडर को मिला लेंगे। फिर इसमें milk powder डालेंगे। If you want to skip milk powder you can skip it. अच्छे से मिक्स करके इसे ठंडा होने देंगे। तब तक एक प्लेट में या टिन कंटेनर में घी ग्रीस कर लेंगे और जो हमने कद्दू का मिक्सचर बनाया है उसे डाल देंगे। आप जो शेप में बर्फ़ी बनाना चाहते हैं उस शेप में सेट करके कट कर लेंगे। फिर इसे 5 से 10 मिनट फ्रिज में ठंडा होने देंगे। देखिए 5 से 10 मिनट हो गए हैं। फ्रिज से निकाल कर चेक करेंगे, ये अच्छे से सेट हो गई है। मैंने इसे chandi ka vark, crushed dryfruit और Rabdi से डेकोरेट किया है। आप चाहे तो rose petal का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी।
देखिए कितनी खूबसूरत बर्फ़ी बनी है। ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को LIKE करें, SUBSCRIBE करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हमें अपने फीडबैक ज़रूर दें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करें। हमें COMMENT और सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा।